Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज का हमारा recipe बहुत ही इंस्टेंट recipe है, बहुत ही टेस्टी बनने वाली है फ्रेंड। इसके लिए सबसे खुशी की बात यह है कि ना ही हमें मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही खोया की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही गैस चलाने की ज़रूरत पड़ेगी। बिल्कुल झटपट से दो मिनट में बनकर तैयार हो जाती है फ्रेंड। तो उसके लिए हमें एक कटोरी चाहिए नारियल का पाउडर, आधा चम, आधा कटोरी चाहिए पीसी हुई चीनी, तीन से चार चम्मच हमें चाहिए मिल्क पाउडर। तो सबको हमें एक बर्तन में मिक्स कर लेनी है। तो तीनों इंग्रेडिएंट्स को मैं मिक्स कर लूँगी। इसमें थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ इलायची पाउडर, तो एक टीस्पून के जितना मैं डाली हूँ, टी स्पून के जितना, टेबल स्पून के जितना नहीं। उसके बाद हमें मिक्स कर देनी है और दो चम्मच के जितना हम इसमें मिल्क डालूंगी। तो ये बॉयल किया हुआ ठंडा मिल्क है फ्रेंड। तो बॉयल किया हुआ ठंडा मिल्क ले उसके बाद हमें इस तरह से आटा की डो के फॉर्म में गूंद लेना है। तो यहाँ पर उसको हम गूंदने के बाद तीन भागों में डिवाइड करेंगे। तो अभी पंद्रह अगस्त भी आने वाला है फ्रेंड, तो हम कलरफुल यहाँ पर Laddu बनाने वाले हैं, तो तिरंगा कलर के ही बनाएंगे। तो उसके लिए हम फूड कलर ले लिए हैं। तो थोड़ा सा मैं ग्रीन कलर ले ली हूँ और थोड़ा ऑरेंज कलर ले ली हूँ। तो दोनों को मैं थोड़ा थोड़ा मैं डाल दी हूँ कलर, एक एक ड्रॉप डाली हूँ दोनों में, और इसे हमें मिक्स कर देनी है। इस तरह से दोनों में मिक्स करके तैयार कर लेनी है। वीडियो पसंद आएगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आपके लिए इतने अच्छे अच्छे recipe लेकर आए हैं, लाइक्स बहुत कम आती है फ्रेंड। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो की जरूर कीजिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें बनाकर तैयार कर लेनी है Laddu, बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाती है और इसमें गैस उस जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड। आप देख ही सकते हैं अभी तक मैंने गैस वगैरह नहीं जलाई हूँ और नहीं जलाऊँगी, बिल्कुल ये झटपट से इसी तरह से हमारा Laddu बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड। ऐसा नहीं है खाने में टेस्टी नहीं लगती है। तो इसी तरह से देखिए हमारा तीनों Laddu बनकर तैयार हो जाती है, ऑरेंज, ग्रीन और ये प्लेन जो वाइट बनाई थी। तो देखिए इस तरह से मैं तिरंगा के कलर के बनाकर तैयार करी थी, थोड़ा सा मैं प्लेट में सजाई थी फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा Laddu बनकर तैयार हो गया है। इंस्टेंट देखने में काफ़ी सुंदर लग रही है कलरफुल Laddu. तो आपको एक तोड़ कर मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा है Laddu हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो दोनों में कलरफुल वाला भी तोड़ कर दिखाती हूँ। तो इस तरह से थोड़ा सा मैं सजाई थी तिरंगा की तरह फ्रेंड। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, प्यारा लग रहा है। तो अगर आप इंडिया से देख रहे हैं तो इंडिया से प्यार है, तिरंगा से प्यार है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड। तो इंडिया से और तिरंगा से किसको नहीं प्यार होता है, तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।